नारायन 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 श्रीमद भागवद कृतियस कंद अथा दशमोध्यायः दशमा अध्यायः दशब्रकार के श्रिष्ठी का वर्णन विदुर जी ने कहा मुनिवर भगवान नारायन के अंतरजान हो जाने पर संपुर्ण लोकों के पितामा ब्रह्मा जी ने अपने देह और मन से कितने प्रकार के श्रिष्ठी कुद्पन न की बगवन इसके सिवा मैंने आपसे और जो जो बातें पूछी हैं उन सब का भी क्रमशह वर्णन कीजिए और मेरे सब संश्रेयों को दूर कीजिए क्योंकि आप सभी पहुगियों में श्रिष्ठ हैं सूत जी कहते हैं शौनत जी विदुर जी के इस प्रकार पूछने पर मुनीवर मैत्रेय जी बड़े प्रसन्न वे और अपने हुर्दय में इस्थित उन प्रश्णों का इस प्रकार उत्तर देने लगे श्री मेत्रेय जी ने कहा अजन्मा भगवान श्री हरी ने जैसा कहा था प्रमा जी ने भी उसी प्रकार चित्त को अपने आत्मा श्री नारायन में लगा कर सव दिव्य वर्षों तक तप किया ब्रमा जी ने देखा कि प्रलेकालीन प्रबल वायू के जकोरों से जिससे वे उत्पन्न हुए हैं तथा जिस पर वे बैठे हुए हैं वह कमल तथा जल कांप रहे हैं प्रबल तपस्या एवं हुद्यमे श्थित आत्म ज्ञान से उनका विज्ञान बल बढ़ गया और उन्होंने जल के साथ वायू को पे लिया फिर जिस पर सभी बैठे हुए थे उस आकाश व्यापी कमल को देखकर उन्होंने विचार किया कि पूर्व कल्प में लीन हुए लोकों को मैं इसी से रचूंगा तब भगवान के द्वारा स्रिष्टिकार्य में नियुक्त ब्रह्मा जी ने उस कमल कोश्ट में प्रवेश किया और उस एक के ही वुह, वह, स्वह ये तीन भाग किये यद्यपी वह कमल इतना बड़ा था कि उसके चौदह भुवन या इससे भी अधिक लोकों के रूप में विबाग किये जा सकते थे जीवों के भोगिस्थान के रूप में इनी तीनों लोकों का शास्प्रम में वर्ण हुआ है जो निश्काम कर्म करने वाले हैं उन्हें मह, तपह, जनह और सत्य लोक रूप ब्रह्म लोक की प्राप्ति होती है विदुर जी ने कहा ब्रह्मन आपने अद्वुत कर्मा विश्वरूप श्री हरी की जिस काल नामक शक्ति की बात कही थी प्रभो उसका कृपया विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए श्री मेत्रे जी ने कहा विशेयों का पूरुपांतर याने बदलना ही काल का आकार है स्वयम तो बह निर्विशेश अनादी और अनंत हैं उसी को निमित्त बना कर भगवान खेल खेल में अपने आपको ही स्विष्टी के रूप में रकट कर देते हैं बहले ये सारा विश्व भगवान की माया से लीन होकर ब्रह्म रूप से इस्तित था उसी को अव्यक्त मूर्थी काल के द्वारा भगवान ने फुना प्रतक रूप से प्रकट किया है यह जगत जैसा अब है वैसा ही पहले था और बविशे में भी वैसा ही रहेगा इसके स्रुष्टी नव प्रकार की होती है तथा प्राकरत वैकरत भेव से एक दस्वी स्रुष्टी और भी है और इसका प्रले काल द्रव्य तथा गुणों के द्वारा तीन प्रकार से होता है अब पहले मैं दस प्रकार के स्रुष्टी का वर्णन करता हूँ पहले स्रिष्टी महत तक्त्व की है भगवान की प्रेरणा से सत्व आदी गुणों में विश्रमता होना ही इसका स्वरूप है दूसरी स्रिष्टी अहंकार की है जिससे प्रित्वी आदी पंच भूत एवं ज्यानेंद्रिय और करमेंदियों की उत्पत्ति होती है दूसरी स्रिष्टी भूत सर्ग है जिसमें पंच महाभूतों को उत्पन करने वाला तनमात्र वर्ग रहता है चाउती स्रिष्टी इंद्रियों की है यह ज्यान और क्रिया शक्ति से संपन्न होती है पांच में स्रिष्टी साथ्पिक अहंकार से उत्पन्न होए इंद्रिया दिष्ठाता देवताओं की है मन भी इसी स्रिष्टी की अंतरकत है छठी स्रिष्टी अविद्या की है इसमें तामिस्र, अंद्रतामिस्र, तम, मोह और महामोह यह पांच गांठे हैं यह जीओं की बुद्धी का आवरण और विच्छेव करने वाली है यह छे प्राकृत स्रिष्टियां है अब वैकृत स्रिष्टियों का भी विबर्ण सुनो जो भगवान अपना चिंतन करने वालों के समस्त दुखों को हर लेते हैं यह सारी लीला उनी श्री हरीकी है वे ही व्रह्मा के रूप में रजोगुन को स्विकार करके जगत की रचना करते हैं छे प्रकार की प्राकृत स्रिष्टियों के बाद सातरी प्रधान वैकृत स्रिष्टियों इन छे प्रकार के स्थावर व्रक्षों की होती है वनस्पति जो बिना मौर आये ही फलते हैं जैसे गूलर पड़ पिंपल आदी और दूसरे आउशदी जो हो फलों के पकजाने पर नश्ट हो जाते हैं जैसे इधान गेंव चना आदी तिसरे लता जो किसी का आश्ट्रे लेकर बढ़ते हैं जैसे ये ब्रामे गिलोई आदी शावती त्वक्सार जिसकी छाल बहुत कठोर होती है जैसे पांस आदी पांचमी वीरुद्ध जो लता प्रत्वी पर ही फैलती है किन्तु कठोर होने से उपर की और नहीं चड़ती जैसे ये खरबुजार तरबुजा आदी और दुरुम के छटे जिन में पहले पूल आकर फिर उन पूलों के इस्थान में ही ये जैसे आम, जामून, अर्याई इनका संचार नीचे जड़ से उपर की और होता है इन में प्रायः ज्यान शक्ति प्रकट नहीं रहती ये भीतर ही भीतर केवल इस पर्ष का अनुभव करते हैं तथा इन में से प्रत्येक में कोई विशेश गुण रहता है आजमें स्रिष्टी तीरियक योनियों की है पशू पक्षियों की वह 28 प्रकार की मानी जाती है इन्हें काल का ज्यान नहीं होता तमोगुन की अधिकता के कारण ये केवल खाना पीना मैतून करना सोना आधी जानते हैं इन्हें सूंगने मात्र से वस्तों का ज्यान हो जाता है इनके दय में विचार शक्ति या दूर्ट दर्शिता नहीं होती साधु स्टेश्ट इन तीरियकों में गव पकरा भैसा क्रिष्ण म्रिग सूर नील गाय रूरू नामक म्रिग भेड और उंट ये वीशप याने दो पुरों वाले पशू कहलाते हैं गधा गोडा खचर गवरम्रिग शरफ और चमरी ये एक शप एक खुरवाले हैं अब पांच नखवाले पशू पक्षियों के नाम सुनों कुत्ता, गीदड, वेडिया, बाग, बिलाव, खरगोश, साही, सिंह, मंदर, हाथी, कचुवा, गोह और मगर आदे ये पशू हैं कंक, बगुला, गित, बटेर, बाज, भास, भलूक, मोर, हंस, सारस, चकवा, कवा, और उल्लू आदी उड़ने वाले जीव पक्षि कहलाते हैं विदुर जी, नमी स्रिष्टी मनुश्यों की है, यह एक ही प्रकार की है, इसके आहार का प्रवाह, उपर से नीचे, मुँव से नीचे की ओर होता है यह मनुश्य, रजोगुण प्रदान, कर्म परायन और दुख रूप विश्रयों में ही सुख मानने वाले होते हैं इस्थावर, पशूपक्षी और मनुश्य, यह तीनों प्रकार की स्रिष्टियां, तथा आगे कहे जाने वाला दैव सर्ग, वैकृत स्रिष्टी हैं तथा जो महत्त्त्व आदी रूप वैकारिक देव सर्ग है, उसकी गणना पहले प्राकृत स्रिष्टी में की जा चुकी है इनके अधिरिक्त सनत कुमार आदी रिष्टियों का जो कौमार सर्ग है, वह प्राकृत वैकृत दोनों प्रकार का है देवता, पितर, असुर, गंदर्व, अपसरा, यक्ष, राक्ष, सिद्चारण, विद्याधर, भूत, प्रेत, पिशाच, और किन्नर, किम, पुरुष, अश्व, मुख आदी बेद से देव श्रिष्टी आठ प्रकार की है, विदुर जी इस प्रकार जगत करता, श्री प्रह्मा जी की रची हुई, यह दस प्रकार की श्रिष्टी मैंने तुमसे कही अब आगे मैं वंश और मनमंतर आदी का वर्णन करूंगा, तो इस प्रकार स्रिष्टी करने वाले सत्य संकल्प भगवान हरी ही, ब्रह्मा के रूप से प्रत्यक कल्प के आदी में, रजोगुन से व्याप्त होकर, स्वयम ही, जगत के रूप में अपनी ही रचना करते हैं, पुझे सत्य संकल्प भगवान की जै, श्रीमद भागवद महा भुरान की जै, नारायन, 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 नारायन.